Hello sun moon and rising Capricorns, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके न्यू मंथ की रीडिंग है जून 2024 और ये एक जनरल रीडिंग होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती है। आप सिर्फ उन मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड uh, मेरे हेवंस Dream Tarot चैनल को फॉलो करें for live sessions. So let's start के क्या मैसेजेस आते हैं फॉर कैप्रिकॉन्स। कैप्रिकॉन्स के लिए मंथ ऑफ जून में क्या मैसेजेस हैं? कैप्रिकॉन्स के लिए मंथ ऑफ जून में क्या मैसेजेस हैं? Please universe guide me. First week for Capricorn, second week for Capricorn, third week for Capricorn and fourth week for Capricorn. Underneath यहाँ पर है the hermit, two of wands, hermit. कोई डिसीजन लेना है आपको, आप आ, हो सकता है कोई क्लैरिटी चाहते हैं अपनी लाइफ में, या कि कोई कम्युनिकेशन चाहते हैं जिसके बाद आप कोई डिसीजन ले सकें, या फिर आप आपने बहुत ज़्यादा रश किया चीज़ों के ऊपर, बहुत जल्दबाजी कर रहे थे, बट अब आप सोच समझ के कोई रिलेशनशिप सॉरी सोच समझ के कोई भी डिसीजन लेना चाहते हैं, हर तरफ सारी निगाह डाल के, मतलब हर तरीके से सोच विचार करके आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, विजडम से काम लेना चाहते हैं। क्योंकि फर्स्ट वीक में आप बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील कर सकते हैं, या आप, आपका कोई रिलेशनशिप लॉस हुआ है उस पर आपको बहुत ज़्यादा रिग्रेट हो सकता है, या आप डिसअपॉइंट हो सकते हैं इमोशनली। आप स्टिल उस पर्सन से इन लव हैं, लाइक आप स्टिल उस पर्सन के साथ आपका इमोशनल बॉन्ड है, आपको फील होता है, और आप किसी पास्ट रिलेशनशिप के बारे में सोच सकते हैं जिस जो अभी जो कि लॉस हो चुका है आपसे, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टाइम हो सकता है आपके लिए ये। सो लेट्स सी कि यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स क्या है। यस, आप रिकन्सिलिएशन के हवाले से सोच रहे हैं। फाइव ऑफ कप्स जो है वो यही है कि आप रिकनसाइल करना चाहते हैं, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हैं और हो सकता है फैमिली इश्यूज़ हों। अगर आप किसी पर्सन से मैरिज करना चाहते हैं और फैमिली आप दरमियान में आ रही है तो आपको इसका लॉस हो सकता है, बट आप उस पर्सन के साथ रिकन्सिलिएशन चाहते हैं दोबारा से, या बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े के बाद कोई रिलेशनशिप ख़त्म हुआ था तो अब आप उसमें रिकनसाइल करना चाहते हैं उस पर्सन के साथ, स्टिल आपको उस पर्सन के साथ लव फील होता है। सेकेंड वीक में क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, तो यस um, कोई पर्सन है, कोई पर्सन हो सकता है जो कि फायर साइन है, वो प्रोमिनेंट हो सकता है, आ, कोई फीमेल पर्सन हो सकता है, बट बट यहाँ पर यस um, आप जो है ये आपकी अपनी पर्सनालिटी भी हो सकती है, आप फायर फायर एलिमेंट में आ सकते हैं, मींस के आप बहुत ज़्यादा बोल्ड और um, बहुत डिटरमाइंड हो सकते हैं अपनी लाइफ में। और या फिर ये कोई लेडी हो सकती है जिसके साथ आप जिसका आप इंतज़ार कर रहे हैं लेकिन वो आपके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, अगर आप मेल हैं। अगर आप फीमेल हैं तो भी आप इतने डिटरमाइंड हैं अपनी लाइफ में, आप इतनी डिटरमाइंड हैं कि आप किसी भी अरे गरे प्रपोज़ल को एक्सेप्ट नहीं कर रही हैं और अच्छे प्रपोज़ल का वेट कर रहे हैं। सो, यहाँ पर ये सिचुएशन हो सकती है। और लाइक यहाँ पर आप जो है अगर आप फीमेल कोई भी आप मेल है फीमेल है, ओवरऑल सिचुएशन में ये हो सकता है कि आप अपनी लाइफ के लिए बहुत डिटरमाइंड हैं, अपने लिए वो स्टेप लेना चाहते हैं जिनके लिए जो स्टेप आपने पास्ट में बहुत ज़्यादा डिले किए, जो आपने पहले नहीं लिए, अब वो स्टेप आप लेना चाहते हैं अपनी लाइफ में और अपनी लाइफ के हवाले से सोचना चाहते हैं। हो सकता है इस लव लाइफ के हवाले से अगर या फिर अगर आपकी लव लाइफ के हवाले से हो सकता है कि जिस पर्सन को आप अपनी लाइफ में वापस लाना चाहते हैं वो पर्सन आप आपके प्रपोज़ल को या फिर थोड़ा सा डिले कर रहा है उस सिचुएशन में। अगेन से फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। सो, यहाँ पर कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है, बी केयरफुल कि को बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक होने की वजह से कोई एंगर इशू हो सकता है आपको, हो सकता है या आपके इर्द गिर्द के लोगों में हो सकता है। फाइव ऑफ पेंटिकल की एनर्जी, फाइव फाइव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, हो सकता है आपको फाइव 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 नज़र आ रहा हो, तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टाइम है capricorn आपके लिए। कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है थर्ड वीक में, जो कि आप आपको आप अपने आप को अकेला फील कर सकते हैं फिर, लेकिन अपनी ईगो से आप नहीं हट रहे हैं, आप ईगो में हैं। और हो सकता है आपका ईगो जो है वो आपके रिलेशनशिप को बहुत बुरी तरीके से हर्ट कर रहा है, चाहे आपके इर्द गिर्द के लोगों, और हो सकता है कि ये आपके वर्क प्लेस सिचुएशन हो जहाँ पर आपको लेस सैलरी मिल रही है, मनी वाइज इतनी अच्छी जॉब नहीं है, बट और, और हो सकता है जिसकी वजह से आप, और ये भी हो सकता है कि आपके बॉस के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाए और फैमिली में आपके किसी फादर फिगर के साथ कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाए, जिसके बाद आपको फाइनेंशियल तौर पर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। So be careful here. Yes, और ये आपकी फैमिली में भी कोई सिचुएशन हो सकती है जिसके बाद आप अनस्टेबल फील कर सकते हैं। फोर्थ वीक में आपको कोई डिसीजन लेना है लेकिन आप इनडिसाइसिव हैं, जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे आप कोई सोच समझ के फ़ैसला करना चाहते हैं, जल्दबाजी में कोई फ़ैसला नहीं करना चाहते, तो यस आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, आपको हर तरह की क्लैरिटी नहीं है जिसके बाद आप कोई डिसीजन ले सकें। सो यस आप डिसीजन बना नहीं पाएंगे। Why this two of swords is here?
फॉर capricorns, यहाँ पे capricorns के लिए टू ऑफ सोर्ड्स क्यों है? Why this two of swords is here for Capricorns? Yes, three of pentacle and queen of cups. तो यहाँ पर अगेन से आप अगर uh, इस रिलेशनशिप में वापस जाना चाहते हैं तो आप सारी इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि आप दोबारा से चाहते हैं कि चीज़ें बेहतर हों, अंडरस्टैंडिंग्स हों, चाहे फैमिली सिचुएशन हो, चाहे वर्क सिचुएशन हो, अपने वर्क लाइफ में भी, अपनी इमोशनल लाइफ में भी, जो भी सिचुएशन आपके साथ चल रही है, आ, वहाँ पर आप डिसीजन नहीं ले पा रहे कि आपको इस रिलेशनशिप को छोड़ना है या इस जॉब को छोड़ना है या नहीं। सो, um, इसीलिए आप फैसला जो है वो सोच समझ के करना चाहते हैं, आप सारी इन्फॉर्मेशन गेन करना चाहते हैं पहले, उसके बाद ही आप कोई डिसीजन लेंगे। सो, अभी मुझे नहीं लगता कि कोई डिसीजन आप बना पा रहे हैं जून में, मंथ ऑफ जून में कोई डिसीजन आप ले रहे हैं, कोई ख़ास डिसीजन या कोई बड़ा डिसीजन। सो लेट्स सी कि आपके लिए रोमांस, आपकी लव लाइफ के हवाले से क्या एडवाइजेज हैं फ्रॉम डिवाइन। डिवाइन की तरफ से आपकी लव लाइफ के हवाले से क्या एडवाइजेज हो सकती हैं। Finance and career, financial issues are affecting your love life right now. तो हो सकता है आप अपने फाइनेंस या अपने वर्क प्लेस पे बहुत ज़्यादा बिजी हैं, जिसके बाद आपके लव लाइफ भी बहुत अफेक्ट हो रही है। हो सकता है आप फाइनेंशियली इतने स्ट्रांग नहीं हैं, तभी आपके पार्टनर के जो फैमिली है वो आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही, ये भी हो सकता है। सो फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं आपकी लव लाइफ में अफेक्ट को अफेक्ट कर रहे हैं। Retreat, it's time to disconnect from the world. तो यहाँ पर आपको कहा जा रहा है कि uh, कुछ अर्से के लिए वर्ल्ड से डिस्कनेक्ट करें, अपने पार्टनर के हवाले से सोचें। वर्ल्ड से डिस्कनेक्ट करके आप आइसोलेट हो रहे हैं। मैं देख रही हूँ कि यहाँ पर आप आइसोलेट हो रहे हैं और ताकि आप सही से कोई डिसीजन ले पाएँ, तो यहाँ पे आपको आइसोलेट होने के लिए कहा जा रहा है। लेट्स सी कि आपके लिए ओवरऑल एडवाइजेस क्या हैं। आप डिस्कनेक्ट हो वर्ल्ड से ताकि आप कोई डिसीजन ले पाएँ। So let's see, nothing will come out from this situation. तो अभी भी कुछ सेट नहीं है, जो भी हो रहा है उससे कुछ भी रिजल्ट नहीं निकलेगा। जस्ट आपको सोचना है, work through your fears, like अपने फेयर्स पे वो काम करें। अगर आपको लगता है कि आपकी जॉब चली जाएगी, आपका रिलेशनशिप एंड हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है, अपने फेयर्स पे काम करें। आ, इतना ज़्यादा भी जो है ना फेयर करना नहीं चाहिए, वो आपकी जो आपके पास अबंडेंस आ रही होती है ना, उनको भी वो डिले कर देता है। तो बी पॉजिटिव, सब चीज़ों को ठीक रखें, अपने आ, अपने आप में डिटरमाइंड रहें और डिसीजन लेने में आप, ज़ाहिर सी बात है ये आपका एक वाइस डिसीजन है कि आप कोई जल्दबाजी में डिसीजन नहीं ले रहे हैं, तो just go with the flow. So that was your reading. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.